नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज का डिजिटल प्लेटफॉर्म और मैं हूं आपके साथ गुलिस्ता। राजस्थान के Bhilwara के कोटड़ी थाना क्षेत्र में बकरी चराने गई एक नाबालिग बच्ची से गैंगरेप और उसे कोयले के भट्टी में जला देने के मामले में बीजेपी और सर्व समाज का तीसरे दिन भी धरना जारी है। बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष सीपी जोशी और प्रमुख गुर्जर नेता Vijay Bainsla ने बच्ची के घर जाकर परिजनों को सांत्वना दी। इसी के साथ घटनास्थल का मुआयना भी किया। आपको बता दें कि धरना दे रहे गुर्जर समाज के प्रमुख नेता Vijay Bainsla ने कहा कि सरकार को मुआवजा देने का मन ही नहीं है, सरकार को न्याय देने का मन ही नहीं है, पुलिस जांच कर रही है, अच्छी बात है, पर हम बच्ची के परिवार को क्या जवाब दें? उसकी मां बिलख बिलख कर अपनी बेटी मांग रही है, सरकार दे सकती है क्या? बता दें कि उन्होंने कहा कि कोई अधिकारी आए या ना आए, हम अपना अधिकार लेना अच्छी तरह से जानते हैं, हम बात नहीं करना चाहते हैं, हमें जो मांगा है वो हमें दे दो, हम चले जाएंगे। हमें क्या चर्चा करनी है, सरकार क्या कहती है, वार्ता करनी है, इसका मतलब है इसकी नीयत ठीक नहीं है। आपको बता दें, Vijay Bainsla ने कहा कि हम आसमान के तारे थोड़ी मांग रहे हैं, सात दिन के अंदर आप चार्जशीट फाइल कर दें। थाना गाजी में आपने जो मुआवजा दिया है यहाँ क्यों नहीं देना चाहते? आंदोलन और तेज करेंगे, हमने सिर्फ न्याय मांगा है, हमने एक संजीदा चीफ मिनिस्टर से संजीदगी की उम्मीद की है। आपको बता दें, Vijay Bainsla ने आगे कहा कि हम राज्य सरकार के साथ साथ केंद्र से भी मांग रहे हैं, वो भी सहायता दे। मैं राजनीति नहीं करना चाहता, मैं तो अपने समाज की बेटी के लिए न्याय मांग रहा हूं। अगर ये मांगना गलत है तो मुझे फांसी पर लटका दो। आरोपियों को फांसी होनी चाहिए। कलेक्टर एसपी तो आए, तुम नहीं आओगे तो हम बुला लेंगे। हमारी मांगें नहीं मानी गई तो मैं राजस्थान बंद कर दूंगा। हम वही गुजर है, वही बैंसला है और वही सड़कें हैं, हम छोड़ेंगे नहीं। आगे आपको बता दें कि मुख्यमंत्री ashok gehlot और पुलिस महानिदेशक उमेश मिश्रा के निर्देश पर अतिरिक्त पुलिस महानिदेशक क्राइम दिनेश एमएन ने भी घटनास्थल का निरीक्षण, उन्होंने बालिका के परिजनों से बातचीत की। बता दें कि भारतीय जनता पार्टी और सर्व समाज कुछ मांगों को लेकर धरना दे रहे हैं। प्रदर्शनकारियों का कहना है कि कोटड़ी थाना के सभी पुलिसकर्मियों को सस्पेंड किया जाए, बच्ची के परिजनों को एक करोड़ की सहायता दी जाए, परिजन को सरकारी नौकरी दी जाए। आपको बता दें कि Bhilwara पुलिस ने गैंगरेप और हत्या के मामले में चार आरोपियों को गिरफ्तार किया है, तो वहीं एक बाल अपचारी को निरुद्ध किया है। एक आरोपी की पत्नी को गिरफ्तार कर एक महिला को निरुद्ध किया गया है और इन दोनों महिलाओं ने अपनी बच्ची के शव को ठिकाने लगाने के लिए भट्टी में डालने में आरोपियों की मदद की थी। पुलिस अधीक्षक आदर्श सिद्धू ने कोटड़ी थाने के तत्कालीन ड्यूटी ऑफिसर को पहले सस्पेंड कर दिया था। बता दें कि अजमेर रेंज में आईजी लता मनोज कुमार को कोटड़ी थाने के थानाधिकारी शिव खिवराज गुजर को सस्पेंड कर दिया। कोटड़ी थाने के संतरी अशोक और बीट कांस्टेबल नेत्राम को लाइन हाजिर कर दिया गया है। फिलहाल के लिए इतना ही। जुड़े रहिए इंडिया न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म के साथ। मुझे दीजिए इजाजत। धन्यवाद।